आज मैं आपके साथ गोला कबाब की रेसिपिट शेयर कर रही हूं जो कि खाने में बहुत टेस्टी होते हैं और बनाने में बहुत आसान है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं गोला कबाब बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है हाफ केजी बोनलेस चिकन का कीमा तो बोनलेस चिकन लिया है मैंने घर पे और उसको मिक्सी में चला करके कीमा बना लिया है तो यह हाफ केजी कीमा है इसमें हम कुछ चीज़ा अड़ करेंगे तो यहां पे देखिए मैंने एक बड़े साइस का प्यास कद्दू कस करके उसका प प्रष जुटेी चम्मस बरके जगे हम चप्रियम स्बैस्थ aixòक प्रून करने डालें प्रष गूज लिए जब सोबकर लख सोफे अवर हम स्बक्रिशा यो नीवू प्राइब कर एक या तो मैंने यहां पर नीबुकरस की जगर पर अमसूर पाउडर डाला एक छोटी चमच इसके बाद इसमें डालेंगे हम भुने हुए चने का रोस्टेट पाउडर तो भुने हुए चने ले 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 उसको आप मिक्सी में चलाके पाउडर बना ले चार खाने वाले चमच भरके मैंने यहां पर रोस्टेट चना का पाउडर डाला है आप चाहें तो बेसन को भी रोस्ट करके डाल सकते हैं इससे बाइंडिंग बहुत अच्छी आती है हमारे कबाब में अब हम इसमें डालेंगे फैट तो फैट के लिए हम इसमें देसी घी ड लेंगे से तो जो मसाले हैं हर जगर पे अच्छी तरीके से मिक्स हो जाने चाहिए तो यहां पर देखिए मसाले अच्छी से मिक्स हो गए हैं अब हम इसके कबाब बनाएंगे तो कबाब बनाने के लिए मैंने यहां पर इस तरह की स्टिक ली है आप चाहें तो कोई पैंसि इसका पोशन लेंगे और इस तरीके से स्टिक में चिपका करके हम इसके छोट-छोटे कबाब बना लेंगे तो हम इसको शेप जो है थोड़ी सी राउंड शेप में ही देंगे क्योंकि इसका नाम है गोला कबाब तो इसको हलका सा हम राउंड शेप में रखेंगे तो इस तरी पोशन लेना है नीवू के बराबर हमेंसे बनाना है बस इससे ज़्यादा पोशन नहीं लेना है तो यहां पर हमारा दूसरा कबाब भी बनके रेडी है इसी तरीके से हम सारे कबाब बनाकर रेडी कर लेंगे और इसके बाद आप इसको चाहें तो एयर कंटेनर में रख करके सकते हैं एक से दो मैने के लिए यह खराब नहीं होते बस इनको अनक करणा के लिए bugs दालेंगे आल देंगे ठीज कconomर एक इस तरीक इसको 4-5 बन अच्ही तरीके से तरे केमा बहुत जल्दी पख जाता है तो बस यह पर देहLOW FLAIM पर मैं इसको फ्राइक कर रही हूं, तक्रिवर 5-6 मिनिट मैंने इनको आछी तरीके से फ्राइक कर लिया है, और हमारे गोला कभाब बन इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह हमारे गोला कबाब रेड़ी है अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले and thanks for watching this video